म्यूजिक से मुझे शान्ती मिली, जीने का मकसद मिला, एक पैचान मिली, लोगों के दिल में स्थान मिला, म्यूजिक ही मुझे धर्म से जोडता है, म्यूजिक ही मुझे भगवान से जोडता है, म्यूजिक ही मेरे लिए इश्वर है, मैं हूँ दिवाकर्शर्मा, चार साल की उम्र से मैंने अपनी म्यूजिक की जो ट्रेनिंग शुरू की श्रीयोंकार नाच जी से मेरे पास मेरे नाना जी का जो हर्मोनियम है वो अब भी तक है क्योंकि उनको म्यूजिक का बहुत शौंक था वो बकाईदा गाते भी थे, classical भी और light भी उनसे मैंने सबसे पहली बाद हर्मोनियम सुना उसी टाइम मैंने सोचा कि मुझे वोकल्स भी करना है अपनी अवास को डिसकवर किया और उसी तरह मेरा सफ़ चुरू हुआ दिवाकर हंड़र्ड परसेंट प्योर सोल है मैं दिवाकर को शुरू से ही, छोटी उमर से ही मंदिरों में ले जाता था आज दिवाकर की जो भी अचीवमेंट्स हैं उसके पीछे, उसकी प्योर सोल, उसका हार्ड वर्क आज मैं दिवाकर के फादर की तरह जाना जाता हूँ मेरे लिए इससे बड़ी कोई बात नहीं मेरा देख पाना या देख ना पाना एक चिन है शरीर पर क्योंकि हर चीज हमेशा एक वक्त जैसी नहीं रहती दिवाकर की बगवान में काफी आस्था है अपने भी हमारे कुशिभी रिच्वल्स होते हैं बगवान के अच्छा लगता है इसको सभी कुछ सेलिबरेट करना सभी बचे ममी से बहुत अटाश्ड होते हैं यह अपने घर से और खाश्टार पर मेरे से बहुत अटाश्ड है इससे हर चीज चाहिए वो अच्छी है बुरी है यह में से शेयर करता है तो हम दोस्त की तरह ज़्यादा अच्छे से हैं अपनी इस पूरी जर्नी में मैं कुछ ऐसे इंसानों से मिला जैसे कि हमारे संगीत के देवी लदाजी डॉक्तर एपीजी अब्दुलकलाम साहब और प्यारे लाल जी से भी मैं मिला हाली में दुपाँके देगा से मुझे अवोर्ड्स पहले भी मिले यूजिक के गॉंपूडिशन में और गाने के शेतर में लेकिन ये अवोर्ड नहीं अब मैं रिवॉर्ड के लिए यहां पर हूं मैं स्वर्न स्वर्बारत के मंच पर आया हूं लोगों को अपनी अंधरूनी शान्ती और अपनी भक्ती से परिशित कराने के लिए